Hello everyone, welcome to Star IQ. आज है 25 अप्रैल और 25 अप्रैल 2021 के नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। अगर आप star iq पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और मेरे द्वारा पढ़ाए गए सभी लेक्चर्स का अगर आपको पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप मेरा application star iq education जरूर ज्वाइन कीजिएगा। सभी लेक्चर्स के अपडेट के लिए मेरा telegram channel star iq education है, आप उसे भी फॉलो कर सकते हैं। Unacademy पे आप लोग जो है मुझसे एनसीईआरटी पढ़ सकते हैं और मेरा प्रोफाइल जो है आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप उस पर क्लिक करके मेरे प्रोफाइल को ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे सभी लेक्चर्स को अनलॉक करने के लिए Unacademy पे जाइएगा और आप लोग star iq कोड को जरूर यूज कीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे और हमारा पहला क्वेश्चन क्या होगा। अप्रैल 2021 में केंद्रीय मंत्री हर्षवर्धन ने टीबी टीके के पांचवें वैश्विक मंच में वस्तुतः भाग लिया है। ये बात तो आप लोगों को एक बतानी है, या यूं कहिएगा बता देता हूं कि टीबी टीके का पांचवां वैश्विक मंच का रिसेंटली जो है ना वो आयोजन किया गया था, जिसके अंदर जो है ना हमारे कैबिनेट मंत्री जिनका नाम है हर्षवर्धन सिंह, उन्होंने जो है उसमें पार्टिसिपेट किया था। In April 2021 union minister Harshvardhan virtually participated in the fifth global forum of TB vaccines. लेकिन हमें इस क्वेश्चन का आंसर देना है तो पहली लाइन हमारी क्या रहेगी, आइडेंटिफाई करने हमें करेक्ट पॉइंट कौन सा है। जैसे पहला पॉइंट ये रखा है कि भारत ने 2030 तक भारत को भारत से टीबी को खत्म करने का लक्ष्य रखा है। नहीं, ये गलत पॉइंट है, ये लाइन ठीक नहीं रहेगी। क्यों? क्योंकि भारत और भारत के सभी राज्यों ने जो है इसे 2025 तक ही जो है टीबी उन्मूलन का, या यूं कहिएगा टीबी टारगेटेड, टीबी को एलिमिनेट करने का टारगेट है रखा है। तो पहला पॉइंट तो आपके लिए गलत दिख रहा है यहाँ पे। सेकंड पॉइंट अगर हम लोग पढ़ रहे हैं तो क्या आता है कि हर्षवर्धन जो है ना वो टीबी पार्टनरशिप बोर्ड के अध्यक्ष हैं। हाँ, ये पॉइंट बिल्कुल ठीक पढ़ रहा है, ठीक है। पुडुचेरी भारत का पहला टीबी मुक्त केंद्र शासित प्रदेश बना है। नहीं, पुडुचेरी भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश जो है वो नहीं है। तो कौन सा है सर? लक्षद्वीप भारत का पहला टीबी मुक्त केंद्र शासित प्रदेश बना है। तो ये पॉइंट भी आपके लिए दिख रहा है गलत यहाँ पे। तो अकॉर्डिंग टू ऑप्शन बात करते हैं तो केवल बी, ओनली बी जो है यहाँ पे ठीक रहेगा हमारा आंसर, ठीक है। तो इस पॉइंट को आप लोग याद रख लीजिएगा यहां से। और कुछ एक पॉइंट आपको मैं यहाँ पे शेयर और कर देता हूं। जैसे एग्जांपल से आपका नेक्स्ट ईयर टीबी वैक्सीन का जो छठवां वैश्विक मंच है वो 22 से 24 फरवरी 2022 को जो है वो फ्रांस के अंदर होने वाला है। ये भी पॉइंट याद रखना है आपको। अच्छा, अगला पॉइंट ये याद रखना है कि लक्षद्वीप तो भारत का पहला टीबी मुक्त केंद्र शासित प्रदेश बना है और जम्मू कश्मीर का बडगाम जिला है जो कि भारत का पहला टीबी मुक्त जिला बना है। इस पॉइंट को भी आप लोग यहां से याद कर सकते हैं। और भारत में टीबी के पेशेंट कितने हैं? 2.64 मिलियन टीबी के पेशेंट है। इस पॉइंट को भी आप याद रखिएगा। और टीबी के टीके पे वैश्विक फॉर्म की बात करते हो ना, तो आप लोग इसके जो अध्यक्ष, सह अध्यक्ष तो आपके कौन है? डेविड लेविनोशन है। अध्यक्ष का नाम तो हर्षवर्धन सिंह आपको बता दिया ही है। और इस पार्टनरशिप के जो हेडक्वार्टर है वो कहां पे है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में। इसकी स्थापना 2001 में हुई थी। ये पॉइंट भी आप लोग याद कर सकते हैं। 2021 के वर्ल्ड सिटीज कल्चरल फॉर्म में भारत का प्रतिनिधित्व कौन करेगा जो लंदन द्वारा मेजबानी की जाएगी? तो वर्ल्ड सिटीज कल्चरल फॉर्म का प्रतिनिधित्व जो है वो करने वाले हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, यानी कि डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का आंसर हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। इस फॉर्म में लंदन, टोक्यो, न्यूयॉर्क सहित दुनिया के 40 जो है ना वो टॉप शहर हैं उसमें शामिल होने वाले हैं। और इसमें भारत की तरफ से जो है वो अरविंद केजरीवाल भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे। और जो डब्ल्यूसीसीएफ है इसका थीम इस बार रखा जाएगा the future of culture. The future of culture इस बार का थीम होगा वर्ल्ड सिटीज कल्चरल फॉर्म का। इस पॉइंट को आपको याद रखना है यहां से। अगला क्वेश्चन हमारा होगा Times higher education impact ranking 2021 में स्थिरता के लिए विश्व के टॉप 100 शैक्षणिक संस्थानों की सूचीबद्ध होने वाला भारत का एकमात्र यूनिवर्सिटी जो है वो कौन सा है? Which is the only Indian university to be listed among the world's top 100 educational institute for sustainability in the Times Higher Education Impact Ranking 2021। तो इसमें पहले नंबर पे जो रैंकिंग की यूनिवर्सिटी है उसका नाम है अमृता विश्व विद्यापीठम, यानी कि ए ऑप्शन जो है इसका हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। जो आपको फोटो में दिखाई दे रही है यही है अमृता विश्व विद्यापीठम, तमिलनाडु की एक यूनिवर्सिटी है जो कि टॉप 100 शैक्षिक संस्थानों के लिस्ट में स्थिरता के लिए जो है जगह बनाने वाला भारत का एकमात्र संस्थान बना है। इस इंपैक्ट रैंकिंग में तीसरे संस्करण के इक्यासीवीं रैंकिंग जो है इसको मिली है। इसके अलावा भारत के और भी दो यूनिवर्सिटी है जैसे JSSS academy of higher educational and research और लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी जो कि पंजाब है, इनको 100 और 200 के समूह में भी जो है वो स्थान दिया गया है, ये भी याद रखिएगा। मैसाचुसेट्स जो अमेरिका की यूनिवर्सिटी है वो तो खैर नो डाउट इसमें नंबर वन रैंकिंग पे है ही। आ, दिल्ली के साथ किस राज्य में चौथे Khelo youth India, Khelo India youth game 2021 की मेजबानी की जाएगी जो पहली बार कई शहरों में आयोजित किए जाएंगे? ऐसा पहली बार हो रहा है कि खेलो इंडिया यूथ गेम जो है वो अलग-अलग शहरों में आयोजित हो रहे हैं। हालांकि ये हर बार एक ही शहर में होते हैं, जैसे 2018 में पहली बार हुए थे दिल्ली के अंदर, 2019 के अंदर हुए थे ये कहाँ पे, पुणे में, 2020 में हुए ये असम के गुवाहाटी के अंदर, लेकिन अब 2021 में ये होंगे हरियाणा में, मेनली हरियाणा के पंचकुला, पंचकुला के अलावा शाहाबाद, अंबाला, चंडीगढ़ और दिल्ली, इन शहरों के स्टेडियम जो है इसमें यूज किए जाएंगे। इस पॉइंट को आपको याद रखना है। और सर ये कब होंगे? तो ये 21 नवंबर से 5 दिसंबर के बीच में जो है इसके चौथा संस्करण का आयोजन जो है वो करवाया जाएगा हरियाणा राज्य सरकार के द्वारा। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर है, हरियाणा के राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य है। ये भी बात आप याद रखिएगा। अप्रैल 2021 में पद्म भूषण पुरस्कार विजेता शंख घोष का निधन हो गया है। उन्हें किस क्षेत्र में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था? तो 2021 में अभी रिसेंटली जो है वो पद्म भूषण पुरस्कार विजेता शंख घोष का निधन हुआ है और इन्हें जो है ना साहित्य के क्षेत्र यानी कि लिटरेचर में पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया और इनका रिसेंटली अभी निधन हुआ है। ठीक है, 2016 में प्रतिष्ठित ज्ञानपीठ पुरस्कार भी इनको मिला था और साहित्य में योगदान के लिए 2011 में पद्म भूषण पुरस्कार से जो है इन्हें सम्मानित किया गया था। और अभी रिसेंटली पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में बंगाली कवि और पद्म भूषण पुरस्कार विजेता जिनका नाम क्या है शंख घोष, इनका अभी रिसेंटली निधन हो गया है। साइकिलिंग पॉलिसी का मसौदा तैयार करने वाला भारत का पहला राज्य या केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बना है? तो साइकिलिंग जो आपकी नीति है, साइकिलिंग पॉलिसी बनाने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश बना है चंडीगढ़, यानी कि बी ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। पर्यावरण के अनुकूल और शहरी क्षेत्रों में परिवहन के सबसे तेज साधनों में से एक साइकिल जो है इसको मान्यता मिलेगी इस मसौदे से या इस पॉलिसी से, या यूं कहिएगा जो लोग साइकिलिंग को थोड़ा सा यूं कहिएगा गलत मानते हैं, जो साइकिल चलाते हैं उनको तंग करते हैं, उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट सी जो है ये साइकिल नीति होगी। चंडीगढ़ स्मार्ट सिटी लिमिटेड द्वारा तैयार की जाएगी। स्पेशली ट्रैक बनाया जाएगा महिलाओं के लिए, जो है महिला साइकिल चालकों के लिए पैनिक बटन बनाया जाएगा। जितनी भी भौतिक बाधा आती है उनको दूर किया जाएगा। ये सारे साइकिल साइकिलिंग टाइप का ट्रैक जो है या साइकिलिंग पॉलिसी है चंडीगढ़ स्मार्ट सिटी लिमिटेड के द्वारा जो है वो तैयार किया गया है। और चंडीगढ़ को फ्रांस के एक आर्किटेक्ट ली कार्बुजियर ने बसाया था, इस पॉइंट को भी आप लोग याद कर सकते हैं। यहाँ पे एक समान नागरिक संहिता वाला भारत का एकमात्र राज्य कौन सा बना है जिसके तहत राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांतों में से एक है? एक समान नागरिक संहिता वाला is the only state in India with the union uniform civil code which of the following directive principle of state policy under. तो ये गोवा राज्य है और अनुच्छेद 44 है यहाँ पे, ठीक है ना, यानी कि बी ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। अभी रिसेंटली जो है भारत के मुख्य न्यायाधीश जिनका नाम है शरद अरविंद बोबडे, हालांकि आज की स्थिति में शरद अरविंद बोबडे नहीं है, अभी वर्तमान में 48वें मुख्य न्यायाधीश आ चुके हैं जिनका नाम एन वी रमना है, जिनको हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने शपथ दिलाई। लेकिन 23 अप्रैल को रिटायर हुए हैं जिनका नाम है शरद अरविंद बोबडे, और इन्होंने ही क्या किया, गोवा के यूनिफॉर्म सिविल कोड की सराहना की और गोवा एकमात्र भारत का पहला राज्य है जिसके पास यूनिफॉर्म जो है ना, यूनिफॉर्म सिविल कोड बन चुका है, यानी कि भारत के लिए एक कानून बनाने की मांग, जिसमें शादी हुआ, तलाक हुआ, विरासत है, गोद लेने जैसे मामले है, सभी धार्मिक समुदाय के मामले ये एक ही के अंदर लागू होंगे। और भारतीय संविधान के यूनिफॉर्म सिविल कोड को राज्य नीति अनुच्छेद 44 के गैर न्याय संगत निर्देशक सिद्धांतों के बीच में जो है वो रखा गया है। तो ये एक अच्छी सी इंपॉर्टेंट बात है, याद रखना है आपको, ठीक है ना। चलो गोवा के बारे में बात करो तो गोवा के राज्यपाल का नाम भगत सिंह कोश्यारी है, कैपिटल पणजी है, प्रमोद कुमार सावंत यहाँ के राज्यपाल हैं, सॉरी मुख्यमंत्री है यहाँ के, राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी है। अच्छा, जो आज हमारे अभी रिसेंटली एनवी रमना भारत के 48वें मुख्य न्यायाधीश बने हैं ना, ये एनवी रमना आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के एस, पहले ऐसे जज हैं जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बने हैं। इस पॉइंट को आप लोग जरूर याद रख लेना। 8 अप्रैल 2021 में पद्म भूषण, पद्म विभूषण से सम्मानित मेदावोलू नरसिम्हन का निधन हो गया। पूर्व में आ, उनके द्वारा सरकार का क्या पद था? तो इनके पास में सरकार का एक पद था और ये आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं, यानी कि डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का आंसर हमारा होगा। कोविड 19 के कारण हैदराबाद में जो है इनका निधन हो गया। भारत में बैंकिंग क्षेत्र में सुधारों के जनक के रूप में इनका नाम जाना जाता है और इन्होंने समिति का नेतृत्व भी किया था, उसमें वित्तीय समितियां समितियां थी बहुत ज्यादा, ठीक है ना। और 2002 के कार्यान्वयन की सिफारिश भी इन्होंने ही की थी। मतलब इन्होंने यूं कहिएगा एक प्रकार से बैंकिंग क्षेत्र में बहुत सारे सुधार किए थे। आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर रह चुके थे, अब इस दुनिया में नहीं रहे। 25 अप्रैल को दुनिया भर में कौन सा दिवस मनाते हैं? तो 25 अप्रैल को दुनिया भर में विश्व मलेरिया दिवस यानी कि वर्ल्ड मलेरिया डे सेलिब्रेट किया जाता है हर साल। मलेरिया उन्नीस सौ बावन से पहले एक महामारी ही थी, लेकिन उसके बाद में सिनकोना के पेड़ से क्विनेन मिला और क्विनेन की दवाई से मलेरिया का इलाज हो सकता है। ये एक प्रोटोजोल प्लाज्मोडियम डिजीज है, मादा एनोफिलीज से जो है ये फैलता है। इसका उद्देश्य है कि लोगों को जागरूक करना, थोड़ा सा थोड़ी उनकी जान की रक्षा मिल सके इससे। कुल 106 देशों में 3.3 बिलियन लोगों को मलेरिया से खतरा है, ठीक है ना। और इस बार या हर साल ये 25 अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है। इस पॉइंट को भी आप लोग याद रखना। वार्षिक रूप से 21 अप्रैल को राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस मनाया जाता है, यानी कि नेशनल सिविल सर्विस डे मनाते हो 21 अप्रैल को। लेकिन ये किसकी जयंती का प्रतीक है? तो ये सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती का प्रतीक है, यानी कि बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का आंसर हमारा होने वाला है, ठीक है। 21 अप्रैल को पूरे भारत में राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस मनाते हैं, ठीक है ना। इन्हीं के योगदान की वजह से ही इस दिवस को मनाया जाता है। स्वतंत्र भारत के पहले गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल ने ही सिविल सेवकों को जो सिविल फ्रेम ऑफ इंडिया है यूं कहिएगा, ये देने का काम किया था, ठीक है ना। भारत में परीक्षा करवाने का काम इन्होंने ही किया था। लौह पुरुष के नाम से इन्हें जान सकते हो। एकता दिवस भी इन्हीं की वजह से ही मनाया जाता है 31 अक्टूबर को। और दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति एक सौ बयासी मीटर की जो आपको दिख रही है स्टैचू ऑफ यूनिटी गुजरात में, वो इन्हीं की ही मूर्ति है, ये भी याद रखना आप लोग। चलिए इसी के साथ मैं इस लेक्चर को एंड अप करता हूं। Thank you so much, stay happy, stay healthy. Star IQ education Telegram channel जरूर कनेक्ट कर लीजिएगा आप लोग।